Kaise Pata chalega ki AC servicing के लायक हो गया है, सर्विसिंग का टाइम हो गया है, कैसे पता चलेगा? टाइम फिक्स नहीं होता है एसी सर्विसिंग का, ये ध्यान में रखिए, क्योंकि कुछ प्रदेश ऐसे होते हैं पूरे इंडिया में ना, पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड वाइड मेरा वीडियो रैंक होता है, तो इसको समझ लीजिए। कोई एक प्रदेश को मैं एक, कोई एक डिस्ट्रिक्ट को मैं टारगेट नहीं कर रहा हूँ, पूरा वर्ल्ड वाइड में मेरा वीडियो रैंक होता है। इसलिए समझ लीजिए इस बात को, कब कैसे पता चलेगा कि air conditioner सर्विसिंग का टाइम हो गया है। एक तो होता है कि फिक्स टाइम होता है, कंपनी वालों को तो फिक्स टाइम होता है कि एक सीज़न चलाना है या फिर दो महीना चलाना है या फिर तीन महीना चलाना है, उसके बाद सर्विसिंग होगा। ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ध्यान में रखिए। जो यूज़र हैं उन्होंने ही क्वेश्चन पूछा है कि आखिर सर्विसिंग करने का टाइम कब होता है एसी का, कैसे पता चलेगा, कैसे हम उसे समझ सकते हैं। आसान तरीका है, छोटा सा वीडियो होने वाला है। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जितने भी वीडियो मैं बनाऊं आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। तो कैसे पता चलेगा? कहीं कहीं ऐसा होता है, कुछ कुछ स्टेट में ऐसा भी होता है जहाँ पर धूल बहुत ज़्यादा उड़ता है, जहाँ पर धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा उड़ता है, वहाँ पर कोई समय सीमा फिक्स नहीं होती है कि कितने टाइम में सर्विस होगा। और कहीं-कहीं ऐसा भी होता है कि पूरा पूरा साल बीत जाता है, सर्विसिंग करने के करने का टाइम होता ही नहीं है, एसी सर्विसिंग करने के लायक ही नहीं होता है, एसी बिल्कुल क्लीन रहता है। कुछ प्रदेश ऐसे होते हैं और कुछ जगह ऐसे होते हैं जहाँ पंद्रह दिन में ही पूरा डस्टी हो जाता है, उसका filter, air filter, condenser, outdoor का पूरा डस्ट हो जाता है। तो कोई समय सीमा फिक्स नहीं है इसका। इसलिए इससे पहले मैं बता चुका हूँ कि अगर आप, आप अपने air conditioner का सर्विसिंग करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। कैसे करना है, इन्वर्टर एसी है या फिर नॉन इन्वर्टर है, कैसे करना है इन्वर्टर को भी बताऊंगा, नॉन इन्वर्टर को भी बताऊंगा। अब देखिए पता कैसे चलेगा, पहले इसको समझ लीजिए, बाद में बताऊंगा सर्विसिंग कैसे करना है air conditioner को आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी उसमें परेशानी नहीं है, कोई समझना नहीं है, कोई टेक्निक, टेक्निक की ज़रूरत नहीं है इसमें, बस थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। पहले उसे हम समझ लेते हैं कि कैसे पता चलेगा। आपको इंडोर का जो एयर फिल्टर है उसको तो खोलना जानते ही हैं, जितने भी यूज़र हैं सबको पता होता है कि एयर फिल्टर कैसे खोला जाता है। एयर फिल्टर पहले आप देखें कि हवा कम आ रहा है, कूलिंग कम आ रहा है, तो कूलिंग कम आ रहा है तो एयर फिल्टर को आप निकाल करके देखें कि कहीं ऐसा तो नहीं कि डस्टी हो गया है। कभी-कभी पंद्रह दिन में ही पूरा डस्ट हो जाता है, पूरा भर जाता है, उसमें फ़िल्टर में डस्टी हो जाता है।
तो उसको निकाल करके आप पंद्रह दिन में अगर डस्टी हो जाता है, धूल बहुत आपके आसपास में धूल बहुत ज़्यादा उड़ता है तो पंद्रह से बीस दिन में पूरा डस्ट हो जाता है उसके ऊपर। तो उसे निकाल करके सिंपल सा क्लीन कर दें, धो दें। धोने के बाद सुखा करके ध्यान में छोटी छोटी बातों को आप ध्यान में रखेंगे तो फ़ायदे में रहेंगे। फ़िल्टर को तुरंत धो करके तुरंत नहीं लगाना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखिए। तुरंत कभी भी नहीं लगाना चाहिए। फ़िल्टर को धोएं, धो करके उसे सुखा दें, सूख जाए और सूखने के बाद तब फ़िल्टर को वापस लगाएं स्प्लिट एसी के इंडोर में। इंडोर हो गया। इन बाकी और ये ना ब्लोअर और कूलिंग कॉइल दो दो साल तीन तीन साल डस्टी नहीं होते हैं। फ़िल्टर लेकिन ये समय समय से क्लीन होना चाहिए तो उसका कूलिंग कॉइल सेफ रहता है लंबे टाइम तक। अब इंडोर तो हो गया, इंडोर को पहचान लिए आपकी इस तरह से होता है सर्विसिंग करना, और कुछ भी नहीं होता है, चाहे इन्वर्टर हो, नॉन इन्वर्टर हो, विंडो air conditioner हो, कोई भी हो, इसी तरह से होता है। आउटडोर की बात करते हैं। आउटडोर में जब पीछे जाएंगे ना, सामने से जब फ़ैन मोटर को देखेंगे, फ़ैन मोटर के ऊपर बहुत ज़्यादा धूल जमा होगा, तो फिर समझ जाइए कि जब सामने इतना धूल जमा है तो पीछे तो जमा ही जमा होगा। तो पीछे जा कर के देखिए जो फिन्स होते हैं ना पतले पतले, कंडेंसर होता है, कंडेंसर पीछे जाली होता है, कुछ लोग जाली बोलते हैं लेकिन हम उसे टेक्निकल लैंग्वेज में कंडेंसर बोलते हैं उसे। तो अगर वो कंडेंसर ना पीछे से जा कर के देखिए, वो पतले पतले फिन्स होते हैं, उसके बीच में धूल अगर भर जाता है, धूल उसमें मिट्टी उसमें भर जाता है, तो फिर समझ लीजिए कि वो ac service करने के लायक हो गया है। अब यहाँ पर समझिए, धूल है, मिट्टी है, देखिए सिर्फ कंडेंसर धोने की ज़रूरत होती है, पूरा एसी धोने की ज़रूरत नहीं होती है, इसको ध्यान में रखिए। अगर यूज़र अपने आप से कर रहे हैं तो ध्यान में रखिए कि केवल कंडेंसर उसको क्लीन होना चाहिए, सामने का फ़ैन मोटर और इधर सर्किट उस बगल में और ऊपर टॉप में धोने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कंडेंसर क्लीन होना चाहिए बस, ताकि एयर पास करे, का एयर पास कर सके, बस इतना ही उतने साफ़ करना होता है। अब अब देखिए कि नॉन इन्वर्टर और इन्वर्टर air conditioner में डिफरेंस क्या होता है सर्विसेज करने करने में, और उसमें क्या क्या किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इसको समझ लीजिए। अगर नॉन इन्वर्टर एसी है तो सीधा आपको सामने से पीछे से कहीं से भी पानी मार देना है, बस सर्किट की तरफ बचाना है थोड़ा सा। वैसे सर्किट में भी पानी बहुत कम जाता है नॉन इन्वर्टर में, क्योंकि वो कवर होता है, कंप्रेसर के ऊपर भी नहीं जाता है और सर्किट के ऊपर भी बहुत कम चांस होते हैं जाने के। तो सामने से पीछे से पानी मार दीजिए, क्लीन हो गया नॉन इन्वर्टर air conditioner. अब हम बात करते हैं inverter air conditioner. Inverter air conditioner में क्या होता है, टॉप के साइड में पीसीबी लगी होती है, वहाँ पर अगर आप पानी बचा करके नहीं मारेंगे तो पीसीबी के अंदर अगर पानी चली जाएगी तो पीसीबी ख़राब होने के चांस हैं और पीसीबी बहुत महंगी आती है, इसको ध्यान में रखिए। तो आप पानी मार रहे हैं, धीरे धीरे करके ऊपर से नीचे की तरफ गिराइए कंडेंसर पे, पीछे से ऊपर की तरफ ऐसे पाइप लगाइए, इतना जगह छोड़ करके, इतना जगह, ताकि पीसीबी में, पीसीबी के पास पानी ना जाने पाए। और नीचे की तरफ ऐसे ऐसे गिराइए, पीछे कंडेंसर क्लीन हो गया। और थोड़ा सा अगर फ़ैन मोटर के सामने से अगर फ़ैन आप जो विंस हैं उसके, उसको अगर धोना चाहते हैं तो उसे आप थोड़ा सा पानी मार सकते हैं हल्का सा, ताकि ऊपर के साइड में ना जाने पाए। और कुछ air conditioner ऐसे होते हैं नॉन इन्वर्टर जिसका मोटर सील्ड नहीं होता है, सील्ड हो या फिर ना हो कोई ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता है। आप उसमें पानी मार करके उसको कम से कम एक घंटे आप छोड़ दें धूप में, छोड़ दें उसको, ना चलाएं air conditioner. अगर पानी जब सूख जाता है उसके बाद air conditioner को आप रन करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इस तरह से आप बहुत ही आसानी से इन बातों का ध्यान रख के आप air conditioner service कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि ये छोटी सी जानकारी थी, छोटा सा वीडियो था, आपको बहुत पसंद आया होगा, आपके लिए यूजफुल रहा होगा। अगर वीडियो यूजफुल रहा हो और पसंद आया हो आपको, आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक Amresh11 Tech channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारे आने वाली जितनी भी वीडियो है आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए, वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले।